हेलो फ्रेंड्स, मैं जगदीश धाकड़ मी चैनल में आपका स्वागत करता हूँ। आपके उज्जवल भविष्य की कामना के साथ शुरुआत करते हैं आज का टॉपिक यूरोप में धर्म सुधार आंदोलन, Reformation इन यूरोप। आज हम पढ़ने वाले हैं धर्म सुधार आंदोलन के कारण, प्रमुख धर्म सुधारक, उनके विचार, जिसमें जो विचारक थे John Wycliffe, Hus, Erasmus, Savonarola, Martin Luther, Zwingli और कॉल्विन। धर्म सुधार आंदोलन के परिणाम, ये मुख्य मुख्य बिंदु है जिनके बारे में हम अच्छे से पढ़ेंगे। ये सभी परीक्षाओं के संदर्भ में महत्वपूर्ण है। धर्म सुधार आंदोलन के कारण क्या है वो देखते हैं। ये मैंने यूरोप का फोटो लगाया है, जिसमें ये ब्रिटेन है, इधर जर्मनी है, ये इटली है, ये यूनान जो कि ग्रीस है, ये फ्रांस है, और ये मेन मेन जो देश हैं मैंने बताए हैं। और यहीं पे मेन ये धर्म सुधार आंदोलन का प्रमुख केंद्र बिंदु रहा है। अब क्या क्या कारण थे? पुनर्जागरण का प्रभाव था सबसे पहले। इससे पहले जो मुख्य घटना घटी थी यूरोप में वो पुनर्जागरण था, जिसमें मानसिक और सांस्कृतिक क्रांति हुई थी और सबका तर्क शक्ति कह लो आप, शिक्षा का स्तर कह लो, हर चीज़ में उनको उनकी समृद्धि हुई थी। तो बहुत बड़ा कारण था धर्म सुधार आंदोलन का पुनर्जागरण, इसका बहुत बड़ा प्रभाव पड़ा था। और चर्च के अंतर्गत व्याप्त बुराइयां, इसमें उस टाइम चर्च में कई बुराइयां व्याप्त हो गई थी, भौतिकवादिता बढ़ गई थी, और जो पोप थे और जो, जो उनके पादरी और बिशप होते थे वो सब अपने धर्म को भूलकर और आर्थिक लाभ के ऊपर लाल, लालच में पड़ने लग गए थे। तो उन वो जो बुराइयां थी वो आम जनता में दिखने लगी थी, तो लोगों में उनके खिलाफ भावनाएं व्यक्त होने लगी थी। तो वो धर्म सुधार आंदोलन का ये भी कारण बना। फिर आर्थिक कारण भी था और मध्यम वर्ग की महत्वाकांक्षा भी बढ़ने लगी थी और वैज्ञानिक दृष्टिकोण का विकास हुआ। बहुत सारी वैज्ञानिक खोजें हुई जिनकी वजह से लोगों में वैज्ञानिक दृष्टिकोण का विकास हुआ, जो धर्म सुधार आंदोलन का कारण बना। और पोप का राजनीति में हस्तक्षेप भी बढ़ने लग गया। पोप के पास संप्रभुता शक्ति थी, वो किसी राजा को हटा भी सकता था, कई राज्यों में अपने प्रतिनिधि नियुक्त कर सकता था। एक्स, एक्स कम्युनिकेशन उसका एक पावर था जिससे वो राजा को भी हटा सकता था। तो उसका हस्तक्षेप ज़्यादा बढ़ने लग गया था, तो राज परिवार भी उसके खिलाफ होने लगे थे। तो धर्म सुधार आंदोलन में ये भी एक कारण माना जाता है। तत्कालीन कारण मेन जो था वो उस टाइम लियो पोप जो था, कैथोलिक धर्म, ईसाई धर्म का सबसे बड़ा जो आ, क्या बोलते हैं, धर्म का नेतृत्व करने वाला या धर्म धर्म नेता जो होता था उसको पोप बोलते थे, जो रोम में रहता था और वो कैथोलिक चर्च था वहाँ पे। तो उस टाइम पे जो पोप था वो लियो दसम था, और उसके नीचे जो होते थे उसको बिशप कहते थे, और उनके नीचे जो पादरी होते थे वो चर्च में रहते थे। लियो दसम ने धर्म की, धन की लालसा में, लालच में, और उसने टेटजल को आदेश दिया कि आप क्षमा पत्र या विमोचन क्षमा पत्रों का विक्रय करो। मतलब आप किसी ने यदि पाप किया है तो हमसे आप क्षमा पत्र खरीद लो तो आपका पाप मुक्त हो जाएगा। आपको कन्फेशन करने की ज़रूरत नहीं है। चर्च में जाकर माफ़ी मांगने की या आपको अपने गलती का पश्चाताप करने की ज़रूरत नहीं है। ऐसा वो मानते थे। तो इस इस टाइम पे उसने क्षमा क्षमा पत्रों का वितरण जब विटनबर्ग जर्मनी में चालू किया था तो वहाँ पे मार्टिन लूथर ने इसका विरोध किया और 95 थीसिस उसने कैसल चर्च पे विटनबर्ग में है कैसल चर्च, वहाँ पे उसने 95 थीसिस और 95 मान्यताएँ वहाँ पे लिख के लेटिन भाषा में लगा दी थी। तो उससे सब लोगों ने वो सब पढ़ पढ़ के लोगों में जागरूकता ही और ये बहुत बड़ा कारण था, एक चिंगारी थी एक तरह की, वो यही बहुत बड़ा तत्कालिक कारण बना धर्म सुधार आंदोलन का। आगे देखते हैं प्रमुख धर्म सुधार कौन कौन हुए हैं। पहला था जॉन वाइक्लिफ, ये इंग्लैंड का रहने वाला था और बाइबल का समर्थक था। ये पोप को नहीं मानता था। पोप व जॉन वाइक्लिफ पोप व चर्च का विरोधी था और ये पहला व्यक्ति था जिसने इनका विरोध किया था, इसलिए इसको the morning star of Reformation के नाम से भी जानते हैं। ये उसी नाम से प्रसिद्ध भी हुआ है और इसके जो अनुयायी थे वो लोलार्ड्स कहलाए। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, लोलार्ड्स। इसके वाइक्लिफ के अनुयायी जॉन हस, तेरह में जन्मा, चौदह सौ पंद्रह में मृत्यु, बाहेमिया निवासी। बाहेमिया एक नगर है जो यूरोप में एक चेक रिपब्लिक कंट्री है, वहाँ पे एक वर्तमान में ये देश है, वहाँ पे ये नगर था उस टाइम पे, वहाँ का रहने वाला था ये। वाइक्लिफ का अनुयायी था, अतः वाइक्लिफ की बातों को मानता था। बाई बाइबल का ये अध्ययन ही मुक्ति का मार्ग मानता था। बाइबल का अध्ययन करो आपको मुक्ति मिल जाएगी, इसकी ऐसी मान्यता थी। पोप व चर्च के विरोध के कारण नास्तिक घोषित कर जिंदा जला दिया था इसे। और सेवनारोला, ये चौदह सौ बासठ में जन्मा, चौदह सौ अट्ठासी में इसकी मृत्यु हुई। ये फ्लोरेंस निवासी था, फ्लोरेंस जो कि इटली में एक शहर है। एक विद्वान पादरी था ये, और पोप के आदेश की अवहेलना करने के कारण इसको भी जिंदा जला दिया था। पादरी होते हुए भी इसको जिंदा जला दिया था। और ज्विंगली, ये चौदह सौ चौरासी में जन्मा, पंद्रह सौ इकतीस में इसकी मृत्यु हुई है। स्विट्जरलैंड का रहने वाला था और लूथर का समकालीन था। ये भी कैथोलिक पादरी था, लेकिन ये इसकी एक अपनी अलग विचारधारा थी। इसने कैथोलिक चर्च से, से अलग होकर एक सुधारवादी चर्च की स्थापना की थी, जिसको रिफॉर्म चर्च भी बोलते थे, और इसकी स्थापना करी इसने 1525 में। और पंद्रह में मार्बर्ग विवाद, जो कि मार्बर्ग में लूथर और ज्विंगली के बीच विवाद हुआ था पंद्रह में, वो मार्बर्ग विवाद नाम से प्रसिद्ध हुआ। और ज्विंगली ने 67 सिद्धांत दिए, सामूहिक प्रार्थना, क्षमा पत्र, पोप की सेना व लेटिन से लिखित बाइबल का इसने विरोध किया।
और सुधारक जो इंपॉर्टेंट है, नेक्स्ट है मार्टिन लूथर, बहुत इंपॉर्टेंट मैंने फोटो लगाया है, आप इस पर ज़रूर पक्का ध्यान दें, बहुत ही महत्वपूर्ण है, इससे कई क्वेश्चन आते हैं। मार्टिन लूथर का जन्म चौदह में हुआ, 1546 में इसकी मृत्यु हुई थी और जर्मनी का रहने वाला था। और 1511 ईस्वी में रोम की जब इसने यात्रा की तो वहाँ के वैभव को देखकर ये बहुत आश्चर्यचकित हुआ। और उस टाइम जो पोप था, मैंने बताया लियो दसम था, बिशप एल्बर्ट था और पादरी टेटजल था जो विटेनबर्ग जर्मनी में था। 1517 में विटेनबर्ग में टेटजल द्वारा क्षमा पत्रों की बिक्री की, जो टेटजल ने जो क्षमा पत्र की बिक्री शुरू की थी वो 1517 में करी थी। और 31 अक्टूबर 1517 में ही लूथर ने विटेनबर्ग के कैसल चर्च के प्रवेश द्वार पर लैटिन भाषा में 95 थीसिस या मान्यताओं का विरोध पत्र लगाकर पोप के कार्यों का विरोध किया, जिसे आस्था के लिखित वक्तव्य भी कहते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार परीक्षाओं में पूछा गया है। 1519 में लिपजिंग में पोप और लूथर के बीच विवाद हुआ था 1519 में, और तीन पैम्पलेट इसने प्रकाशित किए थे। किसने? लूथर ने। जर्मन, एक पहला था जर्मन सामंत वर्ग को संबोधन, दूसरा था ईश्वर के चर्च के बेबीलोनियाई कैद, तीसरा था ईसाई व्यक्ति की मुक्ति। ये तीन इसके पैम्पलेट जो प्रकाशित किए थे इसके विरोध में किए थे, कैथोलिक चर्च के और इनके धर्म के खिलाफ। 1522 में बाइबल जर्म, बाइबल का जर्मन में अनुवाद किया, जो सितंबर महीने में करने के कारण ये सितंबर टेस्टामेंट कहलाए। और पेपल बुल का आदेश या एडिक्ट ऑफ वॉर्म्स के आदेश, ये आदेश इसने पोप ने जारी किए थे इसके मार्टिन लूथर के खिलाफ, जो ये विरोध कर रहा था इसके खिलाफ इसको जारी किए थे और इसको बाहर क्या बोलते, देश निकाला भी देने का इसको आदेश दिया था, बट ये गया नहीं और सामंतों ने इसका साथ दिया था। 1525 में स्पीयर में प्रथम धर्म सभा हुई थी और इस धर्म सभा में मार्टिन लूथर के खिलाफ कई आदेश जारी किए गए थे और उन आदेशों के खिलाफ सामंत इकट्ठे हो गए थे। जो सामंत इकट्ठे होकर जब उन्होंने आंदोलन शुरू किया 19 अप्रैल पंद्रह को, उस दिन से ही प्रोटेस्टेंट की शुरुआत मानी जाती है, प्रोटेस्टेंट का जन्म हुआ माना जाता है। प्रोटेस्टेंट चर्च का जन्म पंद्रह, उन्नीस अप्रैल पंद्रह सौ उनतीस को सामंतों ने स्पीयर आदेश के विरुद्ध प्रोटेस्ट किया। इसी दिन प्रोटेस्ट का जन्म हुआ तथा लूथर के आंदोलन को प्रोटेस्टेंट कहा जाने लगा। और इसके बाद ऑक्सबर्ग की संधि हुई, जब विरोध ज़्यादा बढ़ गया तो आपस में संधि हुई इनकी प्रोटेस्टेंट व प्रिंस फर्डिनेंड के बीच 1555 में, और लूथरवाद को वैधानिक मान्यता दे दी गई। ऑक्सबर्ग की संधि से लूथरवाद को पहली मान्यता प्राप्त हुई। इससे पहले जब इन्होंने मीटिंग के लिए बुलाया था तो ऑक्सबर्ग की स्वीकृति बोलते हैं उसको, क्योंकि पहली बार उन्होंने इनको मान के बात के लिए बुलाया था और जब उन्होंने अपनी बातें रखी, मान, मांगे रखी तो वो मानी नहीं गई थी, लेकिन वो जो मुलाकात थी उसको ऑक्सबर्ग की स्वीकृति नाम से जानते हैं। बाद में ये संधि हुई जिससे इनको मान्यता मिल गई। और जस्टिफिकेशन बाय फेथ ये बहुत इंपॉर्टेंट है, विश्वास द्वारा पाप मुक्ति का सिद्धांत, ये justification by faith Martin Luther ने दिया, इंपॉर्टेंट है। और ये मैंने इधर एक फोटो लगाया जिसमें ये 95 थीसिस चिपका, चिपकाते हुए मार्टिन लूथर का फ़ोटो है और ये मार्टिन लूथर है। फ़ोटोज़ मैंने इसलिए लगाया था कि अच्छे से याद रहे पढ़ने के साथ साथ। और इसके अलावा एक और इम्पोर्टेंट था, वो काल्विन था। 1509 में जन्मा, पंद्रह में इसकी मृत्यु हुई। ये फ्रांस का रहने वाला था और इसको प्रोटेस्टेंट पोप भी कहते थे। यह स्विट्जरलैंड में धर्म सुधार आंदोलन का नेतृत्व किया इसने। इसका मेन प्रचार का जो क्षेत्र था या एरिया प्रदेश था वो स्विट्जरलैंड था और इसका जो सिद्धांत है वो काल्विनवाद कहलाया और जिसका प्रमुख केंद्र स्विट्जरलैंड में ही है, जिनेवा वही था। और नेक्स्ट है नैतिकवादी शोध। ये नैतिकता पर बल देता था और नियति को मोक्ष का मार्ग मानता था कि जो नियति में लिखा है वही होगा। नियति के अनुसार मोक्ष प्राप्ति का संदेश दिया इसने और इसे पूर्व नियति का सिद्धांत भी कहते हैं। मतलब जो पूर्व पहले से निर्धारित आपका नियति जो आपकी किस्मत में लिख दिया गया वही होगा। ये पूर्व नियति का सिद्धांत भी काल्विन ने दिया। और स्कॉटलैंड में काल्विनवाद को प्रेसबिटेरियन नाम से जानते थे और वह ये जो लोग थे वो नॉक्स के अनुयायी थे, लेकिन ये मेन थे काल्विन को फॉलो करते थे। और फ्रांस में काल्विन को काल्विन के अनुयायी को ह्यूगोनॉट्स कहते थे और पंद्रह में फ्रांस के सम्राट हेनरी फोर्थ ने एडिक्ट नान्स, एडिक्ट ऑफ़ नान्स के आदेश द्वारा ह्यूगनॉट्स को स्वतंत्र धर्म की मान्यता दे दी थी। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। फ्रांस में काल्विन के अनुयायी को क्या बोलते थे? ह्यूगोनॉट्स। ये बहुत क्वेश्चन आया हुआ है। और एडिक्ट ऑफ़ नान्स क्या थे? तो उसको धर्म, स्वतंत्र धर्म की मान्यता दे दी थी। और वेस्टफेलिया की संधि से काल्विनवाद को मान्यता प्राप्त हुई थी। ये थे प्रमुख धर्म सुधारक। और इंग्लैंड में फिर ये तो फ्रांस और जर्मनी अलग अलग जहाँ जो भी धर्म सुधारक हुए वो थे मेन मेन। अब इंग्लैंड में भी धर्म सुधारक से रिलेटेड बातें हुई। वहाँ जो मेन सम्राट थे उन्होंने धर्म सुधार पर बल दिया था, जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट है हेनरी अष्टम। उसने एंग्लिकन चर्च की स्थापना की तथा इसके इसको राजकीय धर्म घोषित किया था। और ये कैथोलिक से अलग हो गए थे, ये पोप से इनका रिलेशन बिल्कुल ब्रेक कर दिया था, कोई वहाँ पे टैक्स नहीं भेजते थे, कोई उनसे परमिशन नहीं थी, ये अपना अलग ही चर्च और ईसाई धर्म से रिलेटेड उन्होंने अपनी शुरुआत कर दी थी। तो ये कैथोलिक से अलग होते हो गए थे, तो ये कह सकते हैं प्रोटेस्टेंट की तरह ये भी कैथोलिक के विरोधी या अलग हो गए। खूनी मेरी थी जो साम्राज्ञी थी उस टाइम पे, एक जो एकमात्र कैथोलिक समर्थक थी उसके हेनरी अष्टम के बाद, जिसने कैथोलिक को वापस स्वीकार करने के लिए जनताओं के ऊपर ज़बरदस्ती करी तथा कई लोगों को उसने जान से मार दिया और यातनाएँ दी, इसलिए उसको खूनी मेरी नाम से भी वो प्रसिद्ध हुई। यह प्रोटेस्टेंट का दूसरा रूप था, जैसा कि मैंने अभी बताया। और केमर एक राइटर था जिसने बुक ऑफ़ कॉमन प्रेयर नामक पुस्तक लिखी और इसमें बयालीस सिद्धांत दिए इसने, बयालीस सिद्धांतों की घोषणा करी और ब्रिटेन का यह सुधार आंदोलन एंग्लिकन नाम, एंग्लिकनवाद के नाम से जाना जाता है। ये इंपॉर्टेंट है।
और ये था इसका इंग्लैंड वाला एंग्लिकन। धर्म सुधार आंदोलन के परिणाम फिर क्या क्या हुए? इसमें ईसाई रिलीजन का विभाजन हो गया अलग अलग देशों में अलग अलग धर्म चलने लगे, जैसे इंग्लैंड में एंग्लिकन, फ्रांस में ह्यूगोनॉट्स, ऐसे अलग अलग जैसे स्कॉटलैंड में प्रिसिबिटेरियन, इस तरह। प्रतिवादी सुधार आंदोलन। अब प्रतिवादी सुधार आंदोलन वह था जो कैथोलिक थे, वो अपने धर्म को बचाने के लिए, कैथोलिकवाद को बचाने के लिए, कैथोलिक विरोधियों को के खिलाफ जो भी अपनी नियति बनाई या जो भी अपना विरोध किया, उससे रिलेटेड अपने जो सुधार किए, वो प्रतिवादी सुधार कहलाए। मतलब उन्होंने अपने आप को सुधार करके वापस स्थापित करने के लिए जो प्रयास किए वो थे, जिसमें सबसे पहले ट्रेंट की सभा थी और इसके बाद इंक्विजिशन न्यायालय स्थापित किए पोप पॉल थर्ड ने, जो पंद्रह में स्थापित किए गए थे और ये जो कैथोलिक विरोधी थे उनको सजा देने के लिए मैं इनकी स्थापना की गई थी। तीसरा था सोसाइटी ऑफ़ जेसस, इसको जेसुइट संघ भी कहते हैं। इसकी स्थापना पंद्रह में हुई और इसका संस्थापक इग्नेशियस लोयोला था, जो स्पेनिश सैनिक था और इसकी स्थापना पेरिस में की गई। इसके संस्थापक सदस्य छह थे और उसमें जेवियर भी था और पंद्रह में पंद्रह में पोप थ्री ने इसे मान्यता प्रदान कर दी थी। और राष्ट्र, उसके बाद राष्ट्रीय भावना का भी विकास हुआ। अपने देश के धर्म को लेकर लोग अपनी भावनाएँ व्यक्त करने लगे। मजहबी गृह युद्ध का गृह युद्ध प्रारंभ हो गए थे। अपने अपने धर्म को लेकर आपस में लड़ाइयाँ लड़ने लगे थे। शिक्षा का प्रचार प्रसार हुआ। साहित्य और भाषा के क्षेत्र में विकास हुआ। आर्थिक विकास और पूंजीवादी प्रवृत्ति को प्रोत्साहन मिला और असहिष्णुता की भावना का विकास हुआ। 1560 से पंद्रह के बीच फ्रांस में आठ गृह युद्ध हुए। इससे हम समझ सकते हैं कि धर्म और युद्ध को लेकर कितनी असहिष्णुता थी। 1560 से 1630 में डाकिन आखेट का काल कहा जाता है। डाकिन आखेट का मतलब ये है, उस टाइम डाकण जो भी हम बोलते हैं राजस्थानी में डाकण और डाकिन, जो प्रेतात्माएँ कह सकते हैं, आत्माएँ भटकती रहती है, उनको समाप्त करने के लिए बहुत प्रयास किए गए अलग अलग टोटके टंटे करते थे। उस काल को डाकिन आखेट काल के नाम से जाना जाता है और वो काल था 1560 से 1630 के बीच में और 1618 से सोलह तक 30 वर्षीय युद्ध हुए। इसमें कई युद्ध आपस में अपनी अपने अपने मान्यताओं को लेकर कई युद्ध लड़े गए छोटे मोटे और एक घृणा और शत्रुता को लेकर ये बहुत ज़्यादा युद्ध था। तो तीस साल तक चले थे। ये धर्म सुधार के बारे में महत्वपूर्ण था और आपका बहुत बहुत धन्यवाद। करबद्ध निवेदन, आपके जीवन में सफलताएँ आए, खुशियाँ आए, स्वस्थ रहें, इस कामना के साथ आप मेहनत करते रहें, आपको ज़रूर सफलता मिलेगी और हमारे साथ बने रहें। वीडियो अच्छा लगा तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ज़रूर दबाएँ और मेहनत करते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।